कृपया ध्यान रखें कि इस चैनल में सभी की सभी जो जानकारी है वो शैक्षिक और सूचनात्मक उद्देश्यों के लिए है। इस Youtube Channel में प्राप्त किसी भी जानकारी को वित्तीय सलाह, कानूनी सलाह या तो व्यक्तिगत सलाह के रूप में नहीं लिया जाना चाहिए। जय हिंद दोस्तों, Crypto मार्केट बहुत खतरनाक है। Crypto मार्केट के अंदर कड़ा सा कड़ा टाइमिंग आता है और अच्छे से अच्छा टाइम आता है। यहाँ पर पेशेंस का खेल है और वेल का गेम है। ध्यान से हमें इस मार्केट को समझना है और सर्वाइव करना है, क्योंकि इस मार्केट के अंदर रिस्क भी उतना ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा रिस्क है और रिवार्ड भी उतना ज़्यादा है। अब यहाँ पर जहाँ पे रिवार्ड ज़्यादा होता है वहाँ पर रिस्क ज़्यादा होता है और साथ ही साथ वेल का भी बड़ा बड़ा गेम होता है। आज के नाइट के अंदर बिटकॉइन का प्राइस पच्चीस हज़ार डॉलर से नीचे देखा गया था, इतना किसी ने भी नहीं सोचा होगा। अट्ठाईस हज़ार डॉलर के ऊपर मार्केट चल रही थी, उनतीस से तीस हज़ार डॉलर के ऊपर चल रही थी, बट आज की नाइट में अट्ठाईस हज़ार डॉलर से एक सडनली डंप देखने को मिला। मार्केट पच्चीस हज़ार डॉलर को हिट कर दिया और वहाँ पर ट्रेडर्स का जो लिक्विडेशन हुआ है वन बिलियन डॉलर का एक पंद्रह मिनट के अंदर लिक्विडेशन हो गया। बिटकॉइन के चार्ट के अंदर देखें तो करंट टाइम के अंदर 26,370 डॉलर के ऊपर ट्रेड कर रहा है। जैसे 25 के ऊपर गया था वहां से 1300 डॉलर का तो जंप तुरंत लग गया, कुछ बाइंग हुआ है। वेल यहाँ पर गेम खेल रही है। हम एक क्लियरिटी और कंफर्मेशन दे देते हैं। खासकर यहाँ पर स्पॉट ट्रेडिंग के लिए कल रात को ही हमने वीडियो डाला था कि 28 को अगर बड़े टाइम फ्रेम के अंदर क्रॉस किया तो मामला कुछ और ही बनने वाला है। तो मामला तो एक ही रात के अंदर बन गया, हम थोड़ा लंबा देख रहे थे बट एक ही रात में इतना शॉर्ट बन गया क्योंकि हम ये देख रहे थे कि वीकली कैंडल क्लोजिंग क्या करता है, कहाँ पे करता है। तो अभी तक वीकली कैंडल क्लोजिंग नहीं हुआ है और इतना बड़ा सेल ऑफ हुआ है, तो मैं भी अभी मार्केट थोड़े टाइम के लिए यहाँ पर रुकेगा, 26, 27, 25 के आसपास मार्केट यहाँ पर ट्रेड करेगा। बट हाँ, बिल्कुल ये है कि मार्केट अगर 25 से नीचे जाने की कोशिश हुई तो वहाँ पर ज़्यादा टाइम के लिए सस्टेन मार्केट नहीं कर पाएगा, ज़्यादा टाइम के लिए वहाँ पे मार्केट सस्टेन नहीं करेगा, मार्केट बाउंस बैक हो जाएगा। यहाँ पर पैनिक नहीं होना है क्योंकि हम प्रीवियस हिस्ट्री को देखें तो कुछ मिल रहा है, कुछ मेरे को मिला है, दिखाता हूँ। हम हिस्ट्री देखें तो कोरोना आया था, आपको याद होगा। कोरोना के अंदर मार्केट एक बार डगमगाया था, जो कि होल्विंग से पहले होल्विंग ए लेवल के ऊपर हुआ था। देख लीजिए चार्ट क्या कह रहा है, होल्विंग ए लेवल के ऊपर हुआ था। मैं लेवल दिखाता हूँ, वीकली टाइम फ्रेम के अंदर है और ये 2-3 वीक यहाँ पर ऐसे मार्केट नीचे आया था शॉर्ट टर्म। तो देख लीजिए यहाँ पर कुछ हो सकता है, तो ऐसा नहीं है कि आपको सेल करना है। मैं सेल इसलिए नहीं करवा रहा हूँ क्योंकि ऑलरेडी मार्केट इतना ज़्यादा डाउन है, तो लॉस में मैं कैसे सेल करवा सकता हूँ लोगों को, या तो कैसे मैं ऐसे कुछ दिखा सकता हूँ। लोग यहाँ पर नेगेटिव तो लिखेंगे बट क्या करें, जो लोग पेशेंस रख रहे हैं, इस मार्केट को समझ रहे हैं, ऐसा होता ही है।
मार्केट में बेयर मार्केट ख़त्म होता है, एक पुल बैक मिलता है और यहाँ पर ऐसा हुआ था पुल बैक मिलने के बाद एक बार और गुमराह कर देता है। मतलब कि यहाँ पर कितना वीक लगे वो हमें देखना होगा, बट 25 से नीचे हरी झंडी है, 25 से नीचे मार्केट ज़्यादा सस्टेन नहीं कर पाएगा, भले वो कितना भी बड़ा वीक मार ले सस्टेन नहीं करेगा। मैं भी मैं हिस्ट्री को देख के बता सकता हूँ कि ज़्यादा ये सस्टेन नहीं कर पाएगा और मार्केट में होल्डिंग होना है इस लेवल के ऊपर। तो जिस दिन होल्डिंग होगा उससे पहले मार्केट को चालीस हज़ार डॉलर भी तो पहुंचना है, क्योंकि जितनी बार होल्डिंग हुए हैं मार्केट अपने प्रीवियस ऑल टाइम हाई के आसपास आ जाता है। प्रीवियस देख लीजिए, फटाफट फटाफट देख लीजिए, जो कि ये अठारह उन्नीस का हाई था और होल्डिंग हुआ था तो ये आ गया था कुछ तेरह तेरह हज़ार डॉलर। उससे पहले भी देख लीजिएगा ये होल्डिंग हुआ था और इस लेवल के आसपास आ गया था। मतलब कि जब होल्डिंग होता है तो प्रीवियस टॉप के आसपास मार्केट आ जाती है कैसे भी करके, पहले कुछ गुमराह करती है। मतलब कि पहले यहाँ पर भी डबल बॉटम मारे गए हैं, डबल बॉटम मारने के बाद मार्केट ऊपर गई है। उसके बाद आगे की बात करें तो आगे भी कोई भी कारण हो वो नहीं देखना है, कारण कोई ना कोई प्ले हो जाता है। यहाँ पर भी डबल बॉटम मार के मार्केट ऊपर गई थी। और हम यहाँ की भी बात करें, अगेन ये बॉटम सोलह सत्रह हज़ार डॉलर का था, बट अभी यहाँ पर देखें तो 25 के आसपास आया था। तो अभी अगेन यहाँ पर वीक लग सकता है। आपको फ्यूचर्स में थोड़ा फोकस करना नहीं है, मतलब कि फ्यूचर्स अभी फ़िलहाल इग्नोर कर देना है, थोड़े दिन रुक जाइए, एक आध वीक दो वीक रुक जाइए, क्योंकि अगर ये थोड़ा इन लोगों ने गेम बड़ा प्ले किया, क्योंकि गेम होता है तब सडन तब सडनली होता है और हमारा ट्रेड चला जाता है, लॉस हो जाता है। स्पॉट में फोकस कीजिएगा। तो इस लेवल के ऊपर भी कुछ गेम प्ले हो सकता है। आप कहोगे सागर भाई चालीस हज़ार जाने वाले थे, आप अब क्या बता रहे हो? तो मैं यहाँ पर ट्रेंड के साथ चलता हूँ। चालीस हज़ार की बात होती थी, वो बात सही है। मार्केट ऐसा नहीं है कि सीधा चालीस जाए, चालीस की बात कहा गया था, ऐसा नहीं कि सीधा चालीस जाए। मार्केट कभी ऐसे गुमराह करके चालीस जाता है, तो उसमें गया तो चालीस ही, बट थोड़ा टाइम और लगा दिया। तो ये बात आप याद रखना, चालीस हज़ार डॉलर मार्केट जाने की पॉसिबिलिटी बहुत ज़्यादा है, बट ये गुमराह करके जाएगा। और इस बार, इस बार का जो मौका है बहुत अच्छा अपॉर्चुनिटी है, जिसको लॉन्ग टर्म का प्लानिंग है, Crypto में रहना ही है, तो ये जो अपॉर्चुनिटी है ये ऊपर की अपॉर्चुनिटी में फिर नहीं मिलेगा। और ये आखिरी वाला हो सकता है। तो ओल्ड कॉइन जितने अच्छे हैं, लाइक आप लाइट कॉइन को देखिए 64, 55 तक आ गया था, तो लाइट कॉइन में फोकस करना स्टार्ट कर सकते हो। इथेरियम क्लासिक के अंदर, पॉलीगॉन जो मैटिक है उसके अंदर, बिटकॉइन के अंदर भी ईथर भी 1600 के आसपास आ गया था। सभी प्रोजेक्ट के अंदर फोकस कर सकते हैं।
तीन महीना चार महीना जो है अभी भी हमें निकालना है, पेशेंस के साथ काम लेना है, पेशेंस ज़्यादा रखना है। और कुछ और भी चार्ट है, कुछ और भी एनालिसिस है, जितनी सारी चीज़ें हैं मैं शेयर करूंगा। फिलहाल हमें थोड़ा पेशेंस रखना है। हड़बड़ाहट में नब्बे नब्बे परसेंट पोर्टफोलियो खाली है, वो उन लोगों का दिमाग ख़राब ही है और वो नेगेटिव बताएंगे ही बताएंगे, क्योंकि इतना ज़्यादा लॉस है तो वो करेंगे क्या। कि सागर भाई आप बार बार बताते हो, हिस्ट्री रिपीट कर रहा है, हिस्ट्री रिपीट कर रहा है। दोस्तों इसमें दो दो साल लगते हैं, एक दिन में थोड़ी ना होता है, दो दो साल लग जाते हैं। बुल मार्केट को भी दो दो साल कंटिन्यू बुल मार्केट चलता है, वहाँ पे न्यूज़ भी उतने अच्छे आते हैं। हाँ, यहाँ पर हम कह सकते हैं कि अगर होल्विंग हुआ और होल्विंग के बाद एक साल के अंदर बुल मार्केट नहीं आया तो फिर मामला ख़त्म, तो फिर गालियाँ दे सकते, बट उससे पहले कुछ नहीं कर सकते, कुछ नहीं कह सकते, क्योंकि अभी ना तो होल्विंग हुआ है और ना होल्विंग के बाद यहाँ पर हमें कुछ देखा है। अभी यहाँ पर हमें वेट करना है।